नमस्कार, PP News Line के प्राइम टाइम में आप सबका स्वागत। मैं हूं रजनी अनुभव। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं आज दिन भर की प्रमुख सुर्खियों पर।
देश भर में बर्ड फ्लू की दहशत ने जम्मू कश्मीर में भी दी दस्तक। जम्मू कश्मीर में बर्फबारी के आलम में जवान आम नागरिकों के लिए बनकर आए मसीहा। भूस्खलन के चलते जम्मू कश्मीर हाईवे आवाजाही के लिए और एनआईए ने जम्मू कश्मीर और पंजाब में छह स्थानों पर की छापेमारी।
अब समाचार विस्तार से।
देश भर में बर्ड फ्लू की दहशत के बीच जम्मू संभाग के कई हिस्सों में 250 से ज्यादा कौओं के मृत मिलने से हड़कंप मच गया है। वन्यजीव और पशुपालन विभाग की टीमों ने मरे हुए पक्षियों के सैंपल लेकर इलाके में छिड़काव करवाया है। उधमपुर में एक सौ तिरपन, राजौरी के दरहाल, बड़ून और पंचपीर में 100 से ज्यादा, फिंतर में दो तथा खून मजालता में दो से तीन कौओं की मौत हुई है। इस बीच प्रदेश प्रशासन ने अन्य राज्यों से 14 जनवरी तक पोल्ट्री उत्पाद प्रदेश में लाने पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया है। उधमपुर में वीरवार को जिला मुख्यालय से 10 किलोमीटर दूर अरौंद दोमेल स्थित केवी टू स्कूल के पास बड़ी संख्या में कौवे मरे हुए मिले। इसके बाद वन्यजीव और पशुपालन विभाग की टीमें मौके पर पहुंची। उन्होंने 10 मृतक कौवों के सैंपल लेकर अन्यों को दफना दिया। पशुपालन विभाग के मुख्य अधिकारी डॉक्टर इंद्रजीत सिंह ने बताया कि सैंपल को जलंधर स्थित लैब में भेजा जा रहा है। इसके बाद ही स्थिति स्पष्ट हो पाएगी। कश्मीर घाटी एक बार फिर सड़क के रास्ते देश से जुड़ गई है। रविवार को जवाहर टनल व उसके साथ लगते इलाकों में हुई बर, भारी बर्फबारी और जिला रामबन में भूस्खलन के बाद से जम्मू कश्मीर हाईवे पर वाहनों की आवाजाही बंद कर दी गई थी। आज छह दिन बाद बर्फ हटने व भूस्खलन के कारण सड़क पर गिरे मलबे के हटते ही ट्रैफिक विभाग ने हाईवे पर फंसे वाहनों को निकालना शुरू कर दिया। फिलहाल जम्मू में रोके गए वाहनों को अभी तक आगे आने की इजाजत नहीं दी गई है। ट्रैफिक विभाग का ये कहना है कि जिला उधमपुर, रामबन, बनिहाल व कश्मीर में फंसे वाहनों को निकालने के बाद ही दूसरे वाहनों को सड़क पर उतारने की इजाजत दी जाएगी। जम्मू कश्मीर की अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी माने जाने वाले पर्यटन उद्योग को बढ़ावा देने के लिए सरकार की ओर से कई कदम उठाए जा रहे हैं। पिछले चंद सालों में जम्मू में पर्यटन उद्योग को बढ़ावा देने के लिए विशेष योजनाएं शुरू हुई हैं और साल 2021 में इन परियोजनाओं की जमीनी स्तर पर उतरने की पूरी उम्मीद है। ऐसी पूरी उम्मीद है कि पर्यटन की दृष्टि से महत्वपूर्ण योजनाएं पूरी तरह से जम्मू संभाग में पर्यटन उद्योग को नई उड़ान मिलेगी और इससे संभाग में आने वाले पर्यटकों की संख्या में भी वृद्धि होगी। जम्मू कश्मीर में बर्फबारी का कहर जारी है। लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। इस कठिन समय में भारतीय सेना के जवान लोगों के लिए फरिश्ते से कम नहीं है। एक ऐसा ही मामला कुपवाड़ा जिले में सामने आया है। जिले के करालपुरा में मंगलवार को सेना के पास मदद के लिए एक फोन आया। आनन फानन जवान वहां पर पहुंच गए। नर्सिंग सहायक के साथ गर्भवती महिला को उसके घर से मुख्य सड़क तक एक खाट पर पहुंचाया गया। ये दुर्गम रास्ता करीब दो किलोमीटर का था। इसके बाद महिला को एक अस्पताल में लाया गया, जहां उसने बच्चे को जन्म दिया।
आईजी बीएसएफ जम्मू एनएस जमवाल और डीआईजी सुधीर कुमार सिंह ने गुरुवार को उपराज्यपाल मनोज सिन्हा से मुलाकात की। इस दौरान आईबी और एलओसी पर मौजूदा सुरक्षा परिदृश्य के बारे में उन्हें अवगत करवाया गया। आईजी बीएसएफ जम्मू ने सीमा पर चुनौतियों का सामना करने के लिए बीएसएफ द्वारा उठाए जा रहे काउंटर उपायों, सीमा सुरक्षा ग्रिड के बारे में भी उपराज्यपाल को जानकारी दी। पुंछ जिले के बालाकोट सेक्टर में वीरवार देर शाम पाकिस्तानी सेना ने अचानक भारतीय सेना की अग्रिम चौकियों, रिहायशी क्षेत्रों को निशाना बनाकर गोलाबारी शुरू कर दी। भारतीय सेना ने भी जवाबी कार्यवाही की, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तानी सेना लगातार गोलाबारी कर रही है। पाक गोलाबारी में कुछ लोगों के घरों को मामूली नुकसान पहुंचा है। वर्ष उन्नीस में कश्मीर के जिन इलाकों से पाकिस्तानी कबायलियों ने हमला किया था, आतंकियों ने लंबे अरसे बाद उन रूटों से घुसपैठ की कोशिश करना शुरू कर दी है। हाल ही में गुलमर्ग, बांदीपोरा और बारामूला के बेनियार से आतंकी घुसपैठ हुई है। इन रूटों से लंबे अरसे बाद घुसपैठ हुई है। ये रूट बांदीपोरा, गगवाल और छत्तरगुल से होकर गुजरता है। उधर आतंकियों को सबक सिखाने के लिए भारतीय सेना, बीएसएफ, विलेज डिफेंस कमेटी सदस्यों और जम्मू कश्मीर पुलिस के जवानों ने कमर कस ली है। श्रीनगर के बाहरी क्षेत्र लावेपोरा में गत माह मुठभेड़ में तीन आतंकियों को मार गिराने वाली सेना की छवि को खराब करने के लिए इस समय राष्ट्र विरोधी तत्व जीतोड़ प्रयास कर रहे हैं। यही नहीं, स्थानीय लोगों का समर्थन पाने का हरदम अवसर ढूंढने वाले कश्मीर केंद्रित दल भी इसको तूल देते नजर आ रहे हैं। वहीं इन झूठे आरोपों की परवाह न करते हुए कश्मीर में आतंकवाद के खिलाफ अपनी लड़ाई जारी रखते हुए सेना यहाँ के बच्चों का भविष्य संवारने में लगी है। राष्ट्रीय जांच एजेंसी जम्मू कश्मीर और पंजाब में छह स्थानों पर छापामारी कर रही है। सूत्रों का कहना है कि एनआईए की ये कार्यवाही मादक पदार्थों और हथियारों के मामले में की जा रही है। इससे पहले बुधवार को आयकर विभाग ने bake construction company private limited के कुंजवानी, नरबाल बाईपास, बठिंडी, मलिक मार्केट सहित छह स्थानों पर छापा मारा था। कंपनी के आवास, कार्यालय, गोदाम पर दबिश दी गई। इसमें कंपनी के लेन देन से जुड़े कई दस्तावेज खंगाले गए। कंपनी पर आय छुपाने का आरोप है। कार्यवाही में चंडीगढ़ से आई विशेष टीम भी शामिल रही। पुंछ पुलिस की सूचना के आधार पर जम्मू पुलिस ने वीरवार को जम्मू के बठिंडी इलाके में एक घर में दबिश देकर दो संदिग्ध युवकों को दबोच लिया। दोनों युवकों का नाम हाल ही में पुंछ जिले की मेंढर तहसील से ग्रेनेड व कुछ अन्य हथियारों के साथ पकड़े गए आतंकियों से पूछताछ के दौरान सामने आया। गिरफ्तारी के बाद दोनों आरोपितों को पुंछ पुलिस अपने साथ ले गई। हालांकि जम्मू पुलिस के वरिष्ठ अधिकारी बठिंडी से संदिग्ध युवकों की गिरफ्तारी के बारे में कुछ भी नहीं बोल रहे हैं। आरोपितों की पहचान मोहम्मद इबरार निवासी बालकोटी पुंछ और मुनीर हुसैन निवासी राजौरी के रूप में हुई है।
अब वक्त हो चला है एक ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
मजबूती की पहचान ACC cement, Messrs Bishandas Jaswal and sons, authorised stockist, ACC cement, 45 transport Nagar, Jammu.
Break के बाद बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ।
Kashmiri migrant unemployed youth association ने रोजगार देने की मांग को लेकर आज भी प्रशासन के खिलाफ जोरदार प्रदर्शन किया। प्रदर्शनकारी लंबे समय से प्रशासन की गलत नीतियों पर अपना रोष व्यक्त करते आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि 2017 में रोजगार के पैकेज के अधीन 45 युवाओं को नौकरियों पर नहीं लगाया गया था, जिस पर उन्होंने उपराज्यपाल से मांग की थी कि बेरोजगार व उम्रदराज हुए युवाओं के साथ इंसाफ होना चाहिए। उन्होंने चेतावनी देते हुए कहा कि जल्द अगर उन्हें नौकरियों पर नहीं लगाया गया तो वे इसका कड़ा विरोध करेंगे, जिसका प्रशासन जिम्मेवार होगा।
को हमारी डिमांड ये है कि हम 45 लेफ्ट ओवर कैंडिडेट्स हैं। हम गवर्नर साहब से ये बोलना चाहते हैं कि गवर्नर साहब को भी पता है कि हमारे साथ नाइंसाफ़ी हुई है, हम उनसे इंसाफ चाहते हैं। उन्होंने हमें 8 सितंबर को कहा था हम आपको 15 दिन में इंसाफ दिलाएंगे। आज तो 4 महीने होने को आ गया, साल भी चेंज हो गया, साल भी नया आ गया, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ।
धर्मार्थ ट्रस्ट के कर्मचारियों का प्रदर्शन आज 38वें दिन में प्रवेश कर गया। धर्मार्थ ट्रस्ट के मंदिरों को श्राइन बोर्ड में विलय की मांग को लेकर प्रदर्शन कर रहे कर्मचारियों का कहना है कि धर्मार्थ ट्रस्ट जम्मू कश्मीर के ऐतिहासिक मंदिरों का रख-रखाव करने में असमर्थ रहा है, जिसके चलते मंदिरों की दशा दिन ब दिन खराब होती जा रही है। लिहाजा सरकार धर्मार्थ ट्रस्ट के अधीन सारे मंदिरों को श्राइन बोर्ड के अधीन करे ताकि इन ऐतिहासिक धरोहरों का संरक्षण हो सके। धर्मार्थ कर्मचारियों ने कहा कि ट्रस्ट के ट्रस्टियों द्वारा उनको कई महीनों से वेतन भी नहीं दिया जा रहा है, जिससे उनके परिवारों का गुजारा चलाने में काफी परेशानियों को झेलना पड़ रहा है।
इस, इसके लिए अभी तक किसी भी सरकारी संस्थान ने कोई बड़ा कदम नहीं उठाया। आज मैं आपके माध्यम से सभी सरकारी, गैर सरकारी संस्थानों को एवं धर्मा ट्रस्ट की मैनेजमेंट को कह देना चाहता हूं कि ये जो प्रदर्शन है, हम शांतिपूर्ण प्रदर्शन के लिए संकल्पबद्ध हैं, लेकिन हमारे संकल्प को तोड़ने का प्रयास ना करें। कहीं ऐसा ना हो कि ये प्रदर्शन उग्र प्रदर्शन के रूप में प्रदर्शित हो और उसके साथ जो उसका नुकसान हो वो सरकार को या मैनेजमेंट को भुगतना पड़े। उसका सारे का सारा दायित्व जो है वो सरकार का और मैनेजमेंट का होगा। जय श्री राम।
राजस्व विभाग आरएसपुरा में पत्रकारों से अभद्र व्यवहार करना तथा भ्रष्टाचार को लेकर शिवसेना बाला साहब ठाकरे की आरएसपुरा इकाई द्वारा शुक्रवार को जोरदार तरीके के साथ प्रदर्शन किया गया। प्रदर्शन की अध्यक्षता सेना के जिला प्रधान संजीव शर्मा कर रहे थे, जबकि इस मौके पर काफी
काम करने के बदले ये पैसे मांगते हैं, ठीक है। और 10-10 साल से जो लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं, इन्होंने कोई परमानेंट यहाँ पे रजिस्ट्री नहीं कराई हुई है कि यहाँ पे जॉब करेंगे। इनकी ट्रांसफ़र होनी चाहिए और यहाँ पे दूसरे लोगों को लाया जाए ताकि यहाँ की जो व्यवस्था है वो सही तरीके से चले।
रेवेन्यू वालों की है, क्योंकि आम पब्लिक को तो पता नहीं क्या है, ये किसी के नाम की रजिस्ट्री उल्टे सीधे करके अलाटमेंट जो भी ऊपर नीचे करके ये सेटलमेंट करते हैं और पैसे खाते हैं। सैलरियाँ इनकी 50,000 लाख के करीब है, पर तब भी इनके उस पैसे से कुछ बनता नहीं है और जनता के साथ भेदभाव करते हैं, रिश्वत लेते हैं और लोगों को गुमराह करते हैं। ये रेवेन्यू डिपार्टमेंट नहीं है, ये करप्शन डिपार्टमेंट है।
स्टेट डिपार्टमेंट यूनाइटेड फ्रंट द्वारा यूटी प्रशासन के खिलाफ आज जोरदार प्रदर्शन किया गया। उनका कहना था कि जब तक उनकी मांगें पूरी नहीं होंगी, तब तक वे अपना प्रदर्शन यूं ही जारी रखेंगे।
इनकी बुरी हालत है, खास करके ये जो उन्होंने कानून बनाया, काला कानून, आज इसके लिए पूरे डिपार्टमेंट में मुलाजिमों को रिजाइनमेंट है। आज पहला दिन है, हमने इनको पहले भी नोटिस दिया है कि आप हमारी 15 दिन के अंदर अंदर मसले हल करो, लेकिन किसी ने कोई सुनवाई नहीं की। ये चार बंदे सेक्रेटरीट में बैठते हैं, चीफ सेक्रेटरी के साथ बैठ के बात करते हैं। हम भी गए स्टेट वाले, मैं मुलाजिमों को लेकर गया, कश्मीर के लोग भी आए थे। हमने कोशिश की चीफ सेक्रेटरी साहब से मिलने की, लेकिन चीफ सेक्रेटरी साहब हमें मिलने से दूर रहा, परहेज करता रहा, बोलता नहीं ये मैंने नहीं करना है, ये गवर्नर के पास जाओ। भाई इतने कमज़ोर थोड़ी हैं हम, गवर्नर के पास जा सकते हैं। हम पानी बिजली बंद करेंगे, गवर्नर भी खुद पूछेगा भाई क्या बात है, इनकी सुनवाई क्यों नहीं हुई। हम इंसान हैं, सब समझते हैं। इसलिए मेरी गुजारिश करता हूँ अभी गवर्नर साहब से ही, इनकी सुध ले लो। ये जो बदमाश जो आपने सेक्रेटरीट में बिठाए हैं, ये जो मुलाजिम जो डिपार्टमेंट को ख़त्म किया है, ये इंजीनियरिंग विंग में दूसरे भी इंजीनियरिंग विंग जो डिपार्टमेंट के हैं, वो सारे सबसे मुलाजिमों से गुजारिश करता हूँ सारे इकट्ठे हो जाए और इसको आने वाले टाइम में हम सब सिखाएंगे।
PP News Line के प्राइम टाइम के आज के इस अंक में बस इतना ही। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए PP News Line. नमस्कार।
जम्मू में आई टेस्टिंग की साइंटिफिक और मॉडर्न टेक्नोलॉजी के लिए हमेशा याद रखें जहां पर रखा जाता है आपकी हर जरूरत का ख्याल।
जेम ऑप्टिशियंस, Gem Opticians with the facility of eye exercise, A scan biometry, pachymetry और ऑटोमेटेड फील्ड एनालाइजर।
और हाँ, हमारे यहाँ बढ़िया क्वालिटी के ब्रांडेड स्पेक्टिकल्स, सनग्लासेस और कॉन्टैक्ट लेंसेज मिलते हैं।
आपका भरोसेमंद एक ही नाम,
जेम ऑप्टिशियंस, गांधीनगर।
जेम ऑप्टिशियंस, नई बस्ती।
जेम ऑप्टिशियंस, अम्फल्ला।
जेम ऑप्टिशियंस, त्रिकुटा नगर।